हेलो गाइस, आपका फिर से स्वागत है एजुकेशन पॉइंट में। आज हम जिस टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं वो है आचार्य मम्मट का काव्य हेतु। अर्थात आचार्य मम्मट ने जो काव्य हेतु बताए हैं, एक काव्य रचना के क्या-क्या कारण हैं जो बताए हैं, आज हम उस विषय पर बात करेंगे। आचार्य मम्मटी काव्य प्रकाशस्य प्रथम उल्लासे काव्य हेतु उक्त ये हैं। कौन-कौन से हैं? शक्ति निपुणता लोकशास्त्र काव्याद्य वीक्षणात् काव्यज्ञ शिक्षाभ्यास इति हेतुस्तद उद्भवे। कहने का तात्पर्य ये है कि शक्ति, दूसरा लोक शास्त्र काव्य आदि, मतलब लोक शास्त्र तथा काव्य इत्यादि के निरीक्षण एवं अनुशीलन से होने वाली निपुणता। मतलब पहला क्या है? एक तो शक्ति, दूसरा वो निपुणता जो किससे हो? लोक शास्त्र काव्य आदि के निरीक्षण एवं अनुशीलन से जो हमारे पास निपुणता आए वो निपुणता। फिर थर्ड कौन सा है? काव्यज्ञ, अर्थात कवि एवं समीक्षकों से शिक्षा प्राप्त करके अभ्यास करना। ये क्या हुई? हमारे काव्य के तद उद्भवे, उस काव्य के उद्भव के क्या है? इति। इति मतलब ये कौन? ये एक तो शक्ति, फिर निपुणता, फिर क्या है? अभ्यास। ये तीनों तद उद्भवे, उसके उद्भव, किसके उद्भव? काव्य शास्त्र के उद्भव के क्या है? हेतु। हेतु अर्थात कारण है। ये आचार्य मम्मट के अनुसार है। आचार्य मम्मट ने काव्य के तीन हेतु माने, पहला शक्ति, दूसरा निपुणता और तीसरा क्या है? अभ्यास। आपसे पूछा जा सकता है कि आचार्य मम्मट ने किस उल्लास में काव्य के हेतुओं का वर्णन किया है, तो प्रथम उल्लास में। ये भी पूछा जा सकता है कि कितने, अम, उनके काव्य हेतु हैं, तो आपको कहने होंगे कितने? तीन हैं। कौन कौन से? शक्ति, फिर दूसरा कौन सा है? निपुणता, और तीसरा है अभ्यास। व्यक्ति में वो शक्ति हो जिससे क्या हो, एक अच्छे काव्य का निर्माण हो। दूसरा निपुणता हो। कौन सी निपुणता? वह निपुणता जो क्या हो, लोक शास्त्र तथा काव्य इत्यादि के निरीक्षण एवं अनुकूलन से प्राप्त हो। तीसरा है अभ्यास। अभ्यास किस चीज का अभ्यास? अभ्यास की बात करी जाए तो यहाँ पे अभ्यास कह रहे हैं ये वो अभ्यास जो किसी भी कवि एवं समीक्षक से जब हम जाकर के शिक्षा ग्रहण करें और उस शिक्षा ग्रहण करने के बाद उसका लगातार अभ्यास करते रहें, उस अभ्यास की बात करी गई है यहाँ पे। मतलब एक व्यक्ति में कौन से गुण होने चाहिए? एक तो शक्ति हो, दूसरा निपुणता हो, तीसरा उसने अभ्यास भी किया हो। इन तीनों के योग से क्या होता है, एक सहृदय जनों को आह्लादित करने वाले काव्य का निर्माण होता है। ये क्या है? एक काव्य के हेतु है। किन के अनुसार? आचार्य मम्मट के अनुसार। आचार्य मम्मट के अनुसार काव्य के तीन हेतु हैं, जो क्या है? शक्ति है, निपुणता है और अभ्यास है। इनका सीक्वेंस याद रखें कि सबसे पहले कौन सा है? शक्ति, दूसरा निपुणता और तीसरा अभ्यास। इससे क्या होगा कि आपसे क्या पूछा जा सकता है? इनका सीक्वेंस पूछा जा सकता है। आपको दे सकते हैं पहले अभ्यास, फिर निपुणता, फिर शक्ति। लेकिन क्या है सीक्वेंस? सबसे पहले है शक्ति, फिर है निपुणता और फिर अभ्यास है। ये तीनों क्या है? काव्य के हेतु है। इन तीनों के एक साथ होने से ही क्या होता है? काव्य का उद्भव होता है। तद उद्भवे, उसका उद्भव होता है। किसका? काव्य का उद्भव होता है। जब उसके पास शक्ति, निपुणता और अभ्यास तीनों हो, तभी सहृदय जनों को आह्लादित करने वाले काव्य का निर्माण होता है, उसका उद्भव होता है। इसीलिए क्या है, आचार्य मम्मट के अनुसार ये तीन क्या है? काव्य के हेतु है। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पूरी समझ में आई होगी। आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले लें, आगे आपको याद रखने में काम आएगा। ऐसे ही हमारे साथ जुड़े रहिए। आपका दिन शुभ हो। Thank you so much. Bye bye.